आज की ये कहानी है सिद्धारमैया की, जिन्हें आप लोग प्यार से सिद्धू के नाम से भी जानते हैं और वर्तमान में ये कर्नाटक के मुख्यमंत्री यानी कि चीफ मिनिस्टर हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। ये आप देखिए इनकी पत्नी है और इनका संबंध कर्नाटक से है। एक बार पहले आप लोग कर्नाटक को देख लीजिए, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये है हमारा प्यारा भारत, यहाँ आपको कर्नाटक देखने को मिलेगा। बेंगलोर इसकी राजधानी, इसकी सीमा आप देखिए गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल से लगती है। एक नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 224 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। एक लाख इक्यानवे हजार सात सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर में ये आपका कर्नाटक फैला हुआ है। तो सिद्धारमैया का जन्म 12 अगस्त 1948 को मैसूर में हुआ था और कर्नाटक को आप लोग पहले मैसूर के नाम से भी जानते थे। इनके पिता का नाम सिद्धाराम गौड़ा और इनकी मां का नाम बोरम्मा गौड़ा और इनकी पत्नी का नाम पार्वती सिद्धारमैया है। इनके दो बेटे हैं। सिद्धारमैया के माता-पिता चाहते थे कि वह डॉक्टर बन जाएं, लेकिन उन्होंने वकील बनने का फैसला किया और उसके बाद आप देखिए राजनेता बन गए। तो इनकी अगर हम लोग शिक्षा की बात करें तो मैसूर यूनिवर्सिटी से हासिल की इन्होंने वकालत की डिग्री, कानून की डिग्री। मैसूर जिले के गांव में जन्मे सिद्धारमैया पेशे से वकील थे और उन्होंने अपने ग्रेजुएशन मैसूर यूनिवर्सिटी से पूरी की। और सिद्धारमैया ने पहले बीएससी की डिग्री हासिल की, बाद में लॉ किया। हालांकि सिद्धारमैया के माता-पिता चाहते थे कि डॉक्टर बने, लेकिन आप देखते हैं कि उन्होंने कानून की पढ़ाई की और राजनीति में कदम रखा। और इनके आप देखते हैं कि दो बेटे थे इनके, क्या दो बेटे थे, राकेश जिनकी आप देखते हैं मृत्यु 2016 में हुई थी, कन्नड़ अभिनेता थे, और यतेंद्र एक चिकित्सक हैं अभी, ठीक है। अगर हम लोग इनकी राजनीतिक यात्रा की बात करें तो सिद्धारमैया की राजनीतिक यात्रा कहां से शुरू होती है? राजनीति में आने के पहले वकालत की और शिक्षक भी रहे हैं। 1977 में जॉर्ज फर्नांडिस के साथ लोक लोक थाला पार्टी में शामिल हुए और आप देखते हैं कि आगे उन्नीस सौ तिरासी में समुद्रेश्वरी विधानसभा क्षेत्र से ये विधायक बनते हैं पहली बार। अगर आप लोगों को विधायक बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र कोई नहीं रखी गई सीमा। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में नाम जुड़ चुका है और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे।
और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग इन चुनाव की देखभाल करता है। एक संवैधानिक संस्था है और अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी और आप देखिए नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा उसका मुख्यालय। 1985 में उसी निर्वाचन क्षेत्र से फिर से निर्वाचित हुए और पशुपालन और पशु चिकित्सा सेवा मंत्री बनते हैं। उन्नीस सौ नवासी में वो विधानसभा चुनाव में एम राजशेखर मूर्ति से हारे और उन्नीस सौ बानवे में जनता पार्टी के महासचिव बनते हैं। उन्नीस सौ चौरानवे में वो उप मुख्यमंत्री के रूप में चुने जाते हैं। फिर आप देखिए उन्नीस सौ छियानवे में कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री बनते हैं। फिर आप देखते हैं कि उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने जनता पार्टी छोड़ दी और एक नई पार्टी शुरू की और 2004 में कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री के रूप में फिर से वो चुने जाते हैं। 13 मई 2013 को कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में ये शपथ लेते हैं। फिर आप देखते हैं कि 2018 में दो निर्वाचन क्षेत्र यानी कि चामुंडेश्वरी और बादामी के लिए कर्नाटक विधानसभा चुनाव लड़ा और केवल बादामी से जीता, चामुंडेश्वरी से ये चुनाव हार जाते हैं। और 2023 में आप देखिए सिद्धारमैया वरुणा से जीते और नौवीं बार ये विधायक बने और 20 मई 2023 को उन्होंने कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली, चीफ मिनिस्टर के रूप में शपथ ली। तो ये कहानी है सिद्धारमैया की, एक शॉर्ट biography कह सकते हैं या शॉर्ट स्टोरी इनकी कह सकते हैं। ये आप देखिए मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है, इसमें हम लोग एक एक करके सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में बात कर लेंगे। और भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी है आपकी तो उसका नाम भी आप लोग नीचे बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।